आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 19। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे, क्लास, अपना नाम, अपने टीचर का नाम, डेट आप लोग लिख लेंगे। आज हम ट्रीज़ के बारे में पढ़ेंगे, यानी पेड़ों के बारे में। इसके अलावा मैं इस वाली worksheet में आपको पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आंसर बताऊंगी। अगर आप लोग खाली आंसर चाहते हैं तो आप लोग हमारी दूसरी worksheet को देख सकते हैं और worksheet आपको आसानी से मिल सके इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करें। तो देखिए क्या लिखा है, trees are for birds. Trees जो हैं वो चिड़ियों के लिए है। Trees are for children, trees जो है वो बच्चों के लिए भी है। Trees are make tree house in, यानी कि हम ट्रीज़ के ऊपर ट्री हाउस भी बना सकते हैं। Trees are to swim swing, यानी कि उस पर हम झूला भी झूल सकते हैं। Trees are for the wind to blow through, यानी जब हवा तेज़ आती है तो उसको हल्का करने में भी मदद करता है पेड़। Trees are to hide behind in hide and seek, यानी ट्री के पीछे छिप के हम लोग हाइड एंड सीक भी खेल सकते हैं। Trees are have to tea parties under, यानी ट्री के नीचे बैठ के हम लोग टी पार्टीज भी ले सकते हैं। Trees are for kites to get catch in, और ट्रीज़ के अंदर पतंगे भी फंस जाती है। Trees are to make cool shade in summer, यानी ट्रीज़ जो है सर्दियों गर्मियों में हमें ठंडी छाया देता है। Trees are to make no shade in winter, और ट्रीज़ जो है वो सर्दियों में हमें कोई छाया नहीं देते। Trees are for apples to grow on and pears, यानी पेड़ों के ऊपर सेब और नाशपाती जैसे फल भी निकलते हैं। Trees are to chop down and call trim. ठीक, ट्रीज़ जो है जब वो हिलते हैं या गिरते हैं तो आवाज़ कैसी आती है, ट्रिम करके आवाज़ आती है। ट्रीज़ मेक मदर से, हमारी मम्मा ट्रीज़ के लिए कहती है what a lovely picture to paint, यानी कि तुमने कितनी खूबसूरत पिक्चर बनाई है पेंट करके। ट्रीज़ मेक फादर से, ट्रीज़ के लिए पापा कहते हैं what a lot of leaves to raise this fall, के कितने ढेर सारी पत्तियां हैं जो हर वक्त गिरती है। तो इस तरह से ये worksheet की जो पोएम है ये हम लोग पिछली worksheet में भी पढ़ चुके हैं, लेकिन क्योंकि पढ़ना ज़रूरी था इसलिए मैंने आपको पढ़ा दी। चलिए तो अब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन लिखा है, read the poem and fill in the blanks by choosing the correct option from the word box. इस वर्ड बॉक्स में से आपको ये सारे आंसर्स देने हैं। इसके अलावा इन्होंने लिखा है कि पोएम को अच्छे से पढ़ो और फिल इन द ब्लैंक्स को भरो, ये इस बॉक्स के ज़रिए। चलिए तो आंसर हम लोग आंसर शीट में ही पढ़ लेते हैं।
तो देखिए क्या लिखा है, birds makes nests in the tree, यानी कि चिड़िया जो है वो पेड़ों के ऊपर अपना घोंसला बनाती है। नेक्स्ट क्या लिखा है, चिल्ड्रंस प्ले नियर ट्रीज, यानी बच्चे जो है वो पेड़ों के इर्द गिर्द खेलते हैं। नेक्स्ट क्या लिखा है आपका, we play hide and seek behind trees, यानी कि हम पेड़ों के पीछे छिप के हाइड एंड सीक खेलते हैं। People sometime have tea parties under tree, यानी कभी कभी लोग, बड़े लोग टी पार्टीज करते हैं पेड़ों के नीचे। Trees give a shade during summer, यानी जो ट्रीज है वो हमें गर्मियों में छाया देते हैं। Many fruits like apple and pears grow on trees, यानी कि सेब और नाशपाती जैसे कुछ फल पेड़ों पर ही उगते हैं। उसके बाद लिखा है we cut tree to get trim, यानी कि अगर हम ट्रीज को काटते हैं तो हमारे कैसी आवाज़ें, किस चीज़ की आवाज़ें सुनाई जाती है, ट्रिम की। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब देखिए ये लिखा है let's write a paragraph on value of tree. ये आपको जो दो लाइनें दी गई है ये एक पैराग्राफ है वैल्यू ऑफ ट्री के ऊपर। By choosing the correct word from the word box given below. अब आपको इस वर्ड बॉक्स में देख के इन सारे फिलअप्स को फिल करना है। तो चलिए एक काम करते हैं, हम लोग इसका आंसर आंसर शीट पे ही देख लेते हैं। देखिए क्या लिखा है, trees are very important for us, यानी पेड़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। दे गिव अस ऑक्सीजन, यानी ये हमें ऑक्सीजन देते हैं। इनिशियल फॉर लिविंग, जो कि जीने के लिए बहुत ज़रूरी है। They give us fruits and medicines, ये हमें फल और दवाइयाँ भी देते हैं। They help in reducing pollution, ये पॉल्यूशन को कम करने में भी मदद करते हैं। They serve as home for many birds and animal, यानी कि ये बहुत सारे चिड़ियों को, बहुत सारे जानवरों को अपने आप को घर के रूप में देते हैं। We should plant more trees for a better environment, यानी हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को लगाना चाहिए। मैंने पिछली बार भी बोला था ये वाला जो प्लांट है इसका मतलब होता है लगाना, ठीक है, पेड़ रोपण करना, ठीक। तो अब क्या लिखा है, we should plant more trees, यानी हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए फॉर अ बेटर एनवायरनमेंट, यानी अगर हम एक अच्छा एनवायरनमेंट चाहते हैं। अब आपका देखिए यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है राइट द एंटोनिम्स, यानी opposite words of the following words using the help box. अब आपको इस हेल्प बॉक्स की मदद से इन सब के अपोजिट्स वर्ड लिखने थे। अपोजिट का मतलब क्या होता है, उल्टे लफ्ज है ना, एंटोनिम्स। अब देखिए समर, तो समर का क्या हो जाएगा, विंटर। डाउन का क्या हो जाएगा, अप, ठीक।
शेड का क्या हो जाएगा? सनी, यानी परछाई वाला तो क्या हो जाएगा? रोशनी वाला। कोल्ड का क्या हो जाएगा? हॉट, यानी ठंडे का गर्म। फिर क्या हो जाएगा? स्ट्रॉन्ग का वीक। फिर क्या होगा? लॉन्ग का शॉर्ट, ठीक है। उसके बाद क्या होगा? इल, इल का हो जाएगा आउट, इन वाले आना, आउट वाले जाना। गुड, गुड का क्या हो जाएगा? बैड। तो इस तरह से आप लोग इसे कर सकते हैं। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.